आप लोग यूपीटीईटी के बारे में सुनते होंगे और मुझे लगता है कि आप में से कई लोग यूपीटीईटी का एग्जाम भी देते होंगे। ये क्या रहता है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है। अगर आप लोग यूपीटीईटी पास कर लेते हैं तो आपने देखा होगा कि शिक्षक भर्ती के लिए आप लोग पात्रता रखने लगते हैं। अभी हम लोग इसलिए बात कर रहे हैं कि जो यूपीटीईटी 2021 हुआ था ना, और आपने देखा होगा 2021 में पेपर हुआ था, पर उसके बाद आपने देखा होगा कि पेपर आउट होने के कारण परीक्षा को रद्द कर दिया गया था, सुना भी होगा आप लोगों ने। और उसके बाद 23 जनवरी दो हज़ार एक, 2022 में फिर से आपका ये पेपर करवाया गया था। क्या करवाया गया था? पेपर करवाया गया था। उसका आज रिजल्ट आ चुका है। क्या हो चुका है? रिजल्ट आ चुका है। पहले तो आप लोगों को एक जानकारी दे दूं, किसी भी एग्जाम के बारे में आपको जानना है या उसका उससे संबंधित कोई कैलेंडर आया हुआ है, कोई अपडेट आई हुई है, रिजल्ट आया हुआ है, तो उसकी मेन ऑफिसर, ऑफिशियल साइट पर जाया करिएगा। जैसे यूपीपीसीएस के बारे में अगर आपको जानना है तो यूपीपीसीएस की मेन साइट पर जाया करिएगा। यूपीएससी के बारे में जानना है तो यूपीएससी की मेन साइट पर जाया करिएगा। आपको सही जानकारी मिलती है और आराम से आप देखिए जिस समय अपडेट होती है तुरंत वहां अपडेट की, कर दी जाती है। ठीक है, जैसे आप लोगों को यूपीटीईटी के बारे में जानना है तो आप लोगों को सर्च करना होगा, गूगल क्रोम हो, गूगल हो या किसी भी ब्राउजर पर आप लोग सर्च करते हैं U P D E L E D dot G O V dot in. आप लोग इसे गूगल पर सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह की आप देखिए कि सामने होम पेज खुल जाएगा। इस पर आप देखेंगे ऐसे आपको क्लिक करना है। लेकिन आप सभी जान रहे हैं कि अभी हाल रिजल्ट अपडेट हुआ है, लिंक एक्टिवेट हुई है, तो सभी लोग इसमें रिजल्ट देखने में लग गए होंगे। तो वेबसाइट पर आप देखिए क्या हो जाता है, एक बस की तरह आप लोग जान लीजिए, एक बस जाती है रोड पर, आप देखिए खाली होगी तो तेज चलेगी और उसमें आप देखिए कि सवारियों को भर दिया जाए तो आप समझ सकते हैं कि वो बस धीमी हो जाएगी। तो उसी कारण आप देखिए आपके सामने भी इस तरह का हो रहा होगा, लेकिन खुल जाएगी, आप लोगों को परेशान नहीं होना है। और आपके सामने इस तरह की देखिए आ जाएगा। और आप लोग इसमें क्या करना है आप लोगों को कि यहाँ आप लोगों को रजिस्ट्रेशन अपना जो भी है इसे देने के बाद आप देखेंगे क्या हो जाएगा, होम पेज पर लॉगिन, आप देखेंगे रिजल्ट UPTET result 2021 result दिया होगा, उस लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने एक एक पेज खुल जाएगा, उस पर जाकर आप लोग एक सामान्य जानकारी भरेंगे और आप लोग अपना रिजल्ट अपनी स्क्रीन के सामने देख पाएंगे। ये तो रही बात आप लोगों की रिजल्ट देखने की प्रक्रिया। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जब आप लोग यूपीटीईटी पास कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता पास कर लेते हैं, तो जो आप देखेंगे आपका प्राइमरी प्राथमिक होता है ना, इसमें आप देखते हैं दो पेपर होते होंगे, प्राथमिक और एक आपका उच्च प्राथमिक। तो प्राथमिक वालों के लिए एक से पाँच तक के जो शिक्षक भर्ती होती है ना, कक्षा एक से पाँचवीं तक, वो उसमें भाग लेते हैं। और उच्च प्राथमिक में आप देखेंगे छः से आठ तक स्तर की जो भी शिक्षक भर्ती होती है उसमें वो लोग भाग लेते हैं। क्या करते हैं? भाग लेते हैं। लेकिन आपको बता दूँ कि जो प्राथमिक क्या है, इसमें यूपीटीईटी में आप देखिए टोटल इक्कीस इक्कीस लाख बच्चों ने भाग लिया था। कितना? बीस इक्कीस लाख बच्चों ने भाग लिया था पेपर में। और इसमें से आप देखिए कि अगर आप लोग देखें तो प्राथमिक यूपीटीईटी टीईटी के प्राथमिक स्तर के लिए बारह लाख इक्यानवे हजार छः सौ सत्ताईस, यानी कि आप सोचिए कि तेरह लाख के लगभग प्राथमिक स्तर के लिए लोगों ने पेपर दिया था। और उच्च प्राथमिक स्तर के लिए आप देखेंगे आठ लाख तिहत्तर के तिहत्तर हजार पाँच सौ बावन अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी। इस तरह से टोटल आप देखेंगे लगभग इक्कीस लाख पैंसठ हजार एक सौ उन्यासी उम्मीदवारों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था। क्या करवाया था? रजिस्ट्रेशन करवाया था। और उसके बाद आप देखेंगे पास कितने हुए, ये भी तो होना चाहिए। तो आपको बता दूँ कि इसमें शामिल हुए थे दस लाख तिहत्तर हजार तीन सौ दो पहले पेपर के लिए, जैसे प्राथमिक स्तर की परीक्षा करते हैं, पेपर देने गए थे वो। पहले हम लोग, हमने जो जनसंख्या बात की हुई है ना, वो संख्या थी फॉर्म डालने वालों की। और उच्च प्राथमिक स्तर के जो पेपर दूसरा होता है ना, उसके लिए कुल थे सात लाख अड़तालीस हजार आठ सौ दस उम्मीदवारों ने परीक्षा दी हुई थी। क्या की हुई थी? परीक्षा दी हुई थी। और अभी जो रिजल्ट आया हुआ है इसमें आप देखेंगे कि प्राइमरी के लिए 38% और upper primary में 28% अभ्यर्थी पास हुए हैं। और आप देखेंगे सचिव सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकर प्राधिकारी की ओर से ये जानकारी दी गई है। क्या दी गई है? जानकारी दी गई है। इस तरह से अगर आप लोग गुणा भाग करके निकालेंगे तो प्राथमिक स्तर पर आप देखेंगे चार लाख तैंतालीस हजार पाँच सौ अंठानवे परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। और वहीं आप लोग उच्च प्राथमिक स्तर पर देखेंगे तो दो लाख सोलह हजार नौ सौ चौरानवे अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं, पास हुए हैं। क्या हुए? पास हुए हैं। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ लेना चाहिए कि हमारे देश में बेरोजगारी कितनी है और आप सोचिए कि कितने लोग पेपर देते हैं हर साल। समझ रहे हैं आप लोग कितने लोग क्या करते हैं, पेपर देने जाते हैं, इतना बेरोजगारी है। तो यही रहा है आपका पेपर रिजल्ट आ चुका है, जिनका हो गया है उन्हें शुभकामनाएं, वो अगले पेपर की तैयारी में लग जाइए। और जिनका नहीं हुआ है उनके लिए यही कर सकता हूँ कि वो तैयारी करें मन लगा के। अगले पेपर में होगा उनका, कहाँ होगा? अगले पेपर में होगा, अगली बार होगा, होगा ज़रूर अगर आप लोग मेहनत करते हैं। और ये परीक्षा आपको बता दूं कि 75 जिलों में ही करवाई जाती है, 75 के 75 आपके जिले हैं ना, यहाँ करवाई जाती है। और इस बार की आपकी देखें 273 परीक्षा केंद्र थे, कितने? 200 परीक्षा केंद्र थे। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और यूपीटीईटी परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश सरकारी स्कूल में शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन करने के पात्र हो जाएंगे और उनके पास एक अभ्यर्थी के लिए सर्टिफिकेट मिल जाएगा एक, कि आप इसके लिए एक तरह से क्या हो चुके हैं, पास हो चुके हैं। और यूपीटीईटी परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थियों को मिलने वाली सर्टिफिकेट की वैधता लाइफ टाइम रहेगी। पहले यह 5 साल हुआ करती थी, अब लाइफ टाइम रहेगी। और ये भी याद रखना चाहिए आप लोगों को। यूपीटीईटी परीक्षा पास करने के लिए अभ्यर्थी को कम से कम 60% अंक चाहिए होते हैं। कितने? 60%। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। देखिए इसमें भी रहता है, जनरल के लिए 60%, आप अन्य पिछड़ा के लिए देखेंगे पचास पचपन परसेंट के, अनुसूचित जाति के लिए 55% लगभग, अनुसूचित जनजाति के लिए 55%। तो अलग-अलग के लिए अलग-अलग आप लोग देख पाते हैं, क्या पर पाते हैं, देख पाते हैं। तो ये भी याद रखिएगा, याद रखोगे या नहीं रखोगे? और मेहनत करते रहिए, लगे रहिए। मुझे लगता है कि लगे रहोगे तो ज़रूर पास होगे। क्या होगा? ज़रूर पास होगे आप लोग। इसे आप लोग क्या करिए कि यूपी जो साइट है इसे खोलते रहिए, थोड़ा दो चार बार आप लोग चेक करेंगे तो ज़रूर खुल जाएगा आपको। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी आप देखिए एकाएक लोगों ने देखना शुरू किया होगा ना, तो इसलिए वो क्या रहती है कि वो उस पर ट्रैफिक आ जाता है। और आप देखिए कोई किसी वेबसाइट पर जितने ज़्यादा लोग आ जाएंगे फिर उतनी ही कम काम करने लगती है वो वेबसाइट। ठीक है, तो यहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। और फिर से आप लोगों को एक बार अगर बताना है तो आप लोग, आप लोगों को क्या करना है, सर्च यहाँ करना है U P D E L E D dot G O V dot in. इस साइट पर जाकर आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर पाते हैं। और आप देखिए यहीं जाकर आप लोग फॉर्म भी भर पाते हैं, आंसर की भी यहीं से आप लोग डाउनलोड कर पाते हैं, देख पाते हैं। तो इस तरह, इस तरह से देख लीजिएगा। 38% में आपका भी नाम होना चाहिए और 28% में भी जिन्होंने दिया होगा उसके लिए उनका नाम होना चाहिए। फिलहाल आप लोग लगे रहिए, हारिए मत, हिम्मत मत हारनी है। कहते हैं कि जब तक आप लोग फील्ड में हैं इसी आशा से डटे रहिए कि आप ज़रूर कुछ कर पाएंगे। और जब तक मुझे लगता है कि हार भी नहीं कहा जा सकता है जब तक आप लोग फील्ड पर खड़े हुए हैं। हार तो उसे कहते हैं, आप देखिए जो फील्ड छोड़ चुके होते हैं, आशा से हट चुके होते हैं, अब उन्हें आशा ही नहीं रहती है। तो आप तो अभी फील्ड पर डटे हुए हैं और मुझे लगता है डटे रहिए, ठीक है।